तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सेकेंड सेमेस्टर के हिंदी के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ हिंदी की लगी हैं और उनकी परीक्षाएँ एमसीक्यू बेस पे यानी कि ऑब्जेक्टिव जिसको बहुविकल्पीय बोलते हैं उस टाइप की हैं, तो उनको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए। और प्रूफ के तौर पे आप लोग देख ही पा रहे होंगे बीए प्रथम वर्ष है यानी कि बी ए 1st year है, सब्जेक्ट आपका हिंदी है और प्रश्न पत्र का नाम है karyalayi hindi aur computer, ठीक है। तो karyalayi hindi aur computer से जुड़े सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, karyalayi hindi aur computer से। और हम आपको एक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे बताने का प्रयास करेंगे, तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे। और आपका सेमेस्टर जो है वो सेकेंड है, द्वितीय, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। तो आज की इस वीडियो को तो सबसे पहला प्रश्न है कि जिस भाषा में अरबी, फारसी, तुर्की शब्दों का अधिक प्रयोग होता है वो कौन सी है इन ऑप्शनों में से। तो ध्यान रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, हिंदुस्तानी, ठीक है। जिस भाषा में अरबी, फारसी, तुर्की शब्दों का अधिक प्रयोग होता है वो हिंदुस्तानी भाषा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। बाकी भोजपुरी, मैथिली, अवधी सब गलत हैं, ठीक है, हिंदुस्तानी सही है। अगला प्रश्न है कि किसी सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली स्थानीय भाषा को क्या कहते हैं। तो कोई लिमिट क्षेत्र है, मान लीजिए कोई आपका गांव है, शहर है, तो उस क्षेत्र होगा उसमें जो बोली जाने वाली स्थानीय भाषा है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखेंगे उसको बोली के नाम से जाना जाता है। सही जवाब इसका क्या हो जाएगा, सा नंबर। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि हिंदी के अंतर्गत मुख्य कितनी बोलियां हैं। तो हिंदी के अंतर्गत मुख्यतः जो बोलियों की संख्या है ध्यान रखेंगे वो है सत्रह, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि इनमें से कौन सा गलत है, मतलब कि एक जो लाइन है, एक जो तथ्य है वो गलत है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, एक गलत है वो ये है कि रूप रचना की दृष्टि से बोली पूर्णतः विकसित होती, यही एक जो ऑप्शन है गलत है, बाकी सब सही है, इस बात को ध्यान रखेंगे, यही इस प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से किस पत्र को सेक्शन लेटर कहा जाता है, ठीक है, ध्यान से सुन लेंगे, सेक्शन लेटर किस आ, मतलब कि पत्र को कहा जाता है। तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, बहुत ही इम्पॉर्ट आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सेक्शन लेटर कहा जाता है स्वीकृति पत्र को, सही जवाब इसका बा होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि उत्तम पुरुष में लिखा गया व्यक्तिगत नाम आ, किससे संभव, मतलब कि कोई उत-, उत्तम पुरुष में लिखा गया व्यक्तिगत नाम से संबोधित सरकारी पत्र कौन सा पत्र कहलाता है। तो व्यक्तिगत नाम से संबोधित सरकारी पत्र को कहा जाता है अर्ध सरकारी पत्र, सही जवाब बा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि karyalayi hindi क्या है इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे जो karyalayi hindi है वो कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली हिंदी है, ठीक है, यानी कि जो ऑफिस होते हैं, ठीक है, बड़े-बड़े, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, प्राइवेट हो, तो बड़े-बड़े जो गवर्नमेंट के ऑफिस होते हैं, चाहे रिवा-, ठीक है, रेलवे का डिपार्टमेंट हो गया, डिफेंस का डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, और परिवहन का डिपार्टमेंट हो गया, आ, बहुत सारे इसी तरह अन्य जो डिपार्टमेंट हैं उसमें जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है वो karyalayi hindi होती है, इस बात को ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी जो होती है, कार्यालयों में यूज होने वाली हिंदी को कार्यालय यानी कि ऑफिशियल हिंदी बोलते हैं, तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, राजकाज तथा प्रशासन के क्षेत्र में हिंदी का प्रसार। मतलब कि कार्यालय जो हिंदी है इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि जो लोग काम काज करते हैं, ठीक है, प्लस जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट यानी सरकार है जिसको प्रशासन बोलते हैं, इसके क्षेत्र में हिंदी का प्रसार हो, लोग इसको जान सके कि कार्यालय हिंदी भी कुछ भाषा मतलब कि कोई ए, हिंदी होती है, कोई इस कार्यालय हिंदी में भी बातचीत किया जा सकता है, कोई बात शेयर की जा सकती है, यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए इसका बढ़ावा देना, प्रचार प्रसार करना, ठीक है, इसका ये मुख्य उद्देश्य है। अगला है कि कार्यालय हिंदी में प्रयुक्त शब्द कौन सा है? तो कार्यालय हिंदी से जो प्रयुक्त शब्द है इन ऑप्शनों में से वो है सेवा व्यवधान भी है, कार्यालय हिंदी से जुड़ा शब्द है, निवेश अधिकारी भी है और स्वीकृत भी है। तो ये जो तीनों के तीनों शब्द हैं या सेंटेंस हैं, ये कार्यालय हिंदी से संबंधित हैं और कार्यालय हिंदी से ही प्रयुक्त हुए हैं, कार्यालय हिंदी का यूज हुआ इसमें, ठीक है। इसलिए तीनों सही हैं, तो इसलिए सही जवाब इसका दा हो जाएगा, क्योंकि उपयुक्त में से सभी यही जवाब होगा सही, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी का उद्देश्य क्या है। अभी एक और क्वेश्चन देखा था कार्यालय हिंदी का उद्देश्य, तो दूसरा भी देख लीजिए। तो कार्यालय हिंदी का जो उद्देश्य होता है बहुसंख्यक वर्ग तक शासन की नीतियों को सहज रूप से पहुंचाना होता है। बहुसंख्यक वर्ग तक जो शासन की यानी गवर्नमेंट की जो नीति होती है, जो पॉलिसी होती है, उनको आसान भाषा तक पहुंचाना पहुंचाना ताकि आम जनता जान सके। अगला कि सामान्य नागरिक को उसके अधिकारों के प्रति जागरूक, यानी कि जो भी आपका, आप भाई भारत देश के हैं तो आप लोगों के बहुत सारे अपने अपने अधिकार हैं, ठीक है, तो उन अधिकारों को जागरूक करना, लोगों तक पहुंचाना ताकि आप समझ सके कि आपके पास जो अधिकार हैं वो आपके पास कुछ ऐसे अधिकार हैं, ठीक है, जिससे आप लोग कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं। आप मतलब कुल मिला के आपके अधिकारों को जागरूक करना कि हाँ आपके अंदर ये भी क्वालिटी और आप ये भी कर सकते हैं। अगला कि शासन और जनता के बीच संबंध स्थापित करना, ये बहुत बड़ा उद्देश्य है कार्यालय हिंदी का, ठीक है। इस भाषा में कन्वर्ट करके आपको बताया जाता है गवर्नमेंट के माध्यम से, ताकि आप आसानी से गवर्नमेंट की योजनाओं को, गवर्नमेंट की स्कीम को, गवर्नमेंट की जो भी पॉलिसी है उनको आप समझ सकें। तो सारे के सारे ये प्रमुख उद्देश्य हैं कार्यालय हिंदी के, इसलिए सही जवाब इसका दा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कार्यालय हिंदी की विशेषता क्या है। तो कार्यालय हिंदी की विशेषता देखते हैं कौन सी है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. अब द इसलिए होगा क्योंकि कार्यालय हिंदी की बहुत सारी विशेषताएं हैं। पहला है कि निवैयक्तिकता, दूसरी है आसांदिग्धता, तीसरा है तथ्यों से स्वपूर्णता एवं स्पष्टता, और ये तीनों हैं, इसलिए सही जवाब इसका द हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। ध्यान रखेंगे, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कार्यालयी पत्र किस प्रकार के पत्र होते हैं? तो जो कार्यालय कार्यालयी पत्र होते हैं जिनको ऑफिसों में यूज किया जाता है, तो ये किस प्रकार के पत्र होते हैं? तो ध्यान रखेंगे कार्यालयी पत्र जो होते हैं व्यक्तिगत पत्र होते हैं। हाँ नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, इस बार आने की पूरी संभावना है, ठीक है। अगला कि कार्यालय हिंदी का प्रयोग किन किन क्षेत्रों में किया जाता है इन ऑप्शनों में से, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कार्यालय हिंदी का जो प्रयोग है इन सभी क्षेत्रों में किया जाता है, चाहे आपका वाणिज्यिक क्षेत्र हो, विधि का क्षेत्र हो, प्रशासन यानी गवर्नमेंट का क्षेत्र हो, तो इन तीनों में बाकायदा कार्यालय हिंदी का प्रयोग किया जाता है, इसलिए सही जवाब दा हो जाएगा उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता कार्यालय पत्र की नहीं है, मतलब कि एक विशेषता है जो कार्यालय पत्र की नहीं है, कार्यालय पत्र की है नहीं, नहीं है की बात हो रही है, ठीक है। तो जो नहीं है वो है बौद्धिकता, ठीक है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कार्यालय आदेश का, कार्यालय आदेश का उद्देश्य क्या होता है? तो कार्यालय आदेश जो होते हैं इनका उद्देश्य होता है कि अवकाश स्वीकृत करना, मतलब कार्यालय यानी कि ऑफिसों के जो आदेश होते हैं उनका यही उद्देश्य होता है कि कोई अगर छुट्टी ले रहा है एम्प्लॉय या फिर कोई भी छुट्टी ले रहा है तो उसके स्वीकार करना कि हाँ आप ले सकते हैं एप्लीकेशन, भाई कोई देता है तो हाँ स्वीकार किया जाता है, उसके पास पावर भी है कि अस्वीकार भी कर सकता है। नियुक्त और पदोन्नत, अगर मान लीजिए किसी का, मान लीजिए भाई बहुत सारी वैकेंसी निकली है तो उसका नियुक्त करना भी, और नियुक्त कर लिया तो आप अच्छा काम कर रहे हैं तो आपको प्रमोशन कर देना, पदोन्नत कर देना, इसकी सूचना देना होता कार्यालय आदेश का उद्देश्य, ठीक है। अगला कि अवस्था अस्थायीकरण या स्थानांतरण आदि की सूचना देते हैं। तो ये सभी तीनों के तीनों कार्यालय आदेश के उद्देश्य हैं, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, सही जवाब द होगा उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि सामान्य रूप से पत्रों से वंचित उत्तर समय पर प्राप्त नहीं होते, किसी आदेश के अनुपालन की सूचना नहीं मिलती, तब निम्नलिखित में से क्या भेजा जाता है? जब ये सब चीज़ें की जाती हैं और नहीं होती हैं तब वहाँ पर भेजा जाता है अनुस्मारक, सा नंबर सही जवाब होगा, ये भेजा जाता है बाद में। लेकिन अगला है कि नथिंग शब्द का प्रयोग किसके लिए होता है? तो ध्यान रखेंगे जो नथिंग वर्ड्स है इसका जो उपयोग है वो टिप्पण शब्द के लिए किया जाता है, सही जवाब होगा। प्रमुख प्रश्न है, टिप्पण और टिप्पणी से जुड़े क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, ये आपके अतिरिक्त उत्तरे में, अलग उत्तरे में, विस्तृत उत्तरे में भी आएंगे, और जो आपके एमसीक्यू परीक्षा हो रहे हैं यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप जो आएंगे इस तरह के, उसमें भी क्वेश्चन आएगा, ठीक है, लिखित में भी और मतलब कि लिखित में और एमसीक्यू में भी, यानी कि ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाते हैं क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि राज, भारत की राजभाषा कौन सी है इन ऑप्शनों में से? तो भारत की राजभाषा इन ऑप्शनों में से है हिंदी, ध्यान रखेंगे। अगला कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो जो बाबा भीम भीमराव अंबेडकर जी का, ठीक है, ए, मतलब कि संविधान जिन्होंने लिखा है, तो उनके संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? वहाँ पर लिखा गया है कि हिंदी भाषा के विकास संबंधित कैस के बारे में वर्णन किया गया है, ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग किसके शिलालेख में हुआ, किसके, ठीक है, संज्ञान में हुआ है, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, सही जवाब पहला हो जाएगा जयभट्ट, आ नंबर। अगला है कि देवनागरी का विकास माना जाता है कौन सी लिपि से? तो ध्यान रखेंगे देवनागरी का जो विकास है वो ब्राह्मी लिपि से माना जाता है, इसका सही जवाब हो जाएगा सा। अगला कि देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी क्वालिटी विशेषता कौन सी है? तो देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता यही है कि सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना, एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना, यही सबसे बड़ी इसकी क्वालिटी है। अगला निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता देवनागरी में नहीं है? तो इनमें से एक विशेषता जो देवनागरी में नहीं है तो वो विशेषता का नाम है विकास की दृष्टि से यह लिपि ब्राह्मी एवं खरोष्ठी की समकालीन है, यही एक जो विशेषता है ये देवनागरी में नहीं है, बाकी सभी हैं। अगला देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो ध्यान रखेंगे देवनागरी जो लिपि है मूलतः अक्षरात्मक है, सही जवाब बा होगा। अगला कि इनमें से कौन सी लिपि नहीं है, मतलब कि एक लिपि, मतलब कि इन, इन ऑप्शनों में से एक लिपि नहीं, बाकी सभी हैं। तो ध्यान रखेंगे अंग्रेजी जो है एक लिपि नहीं है, बाकी सभी हैं। अगला है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि सुधार परिषद की अट्ठाईस उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई बैठक में या फिर बैठक की अध्यक्षता कौन से प्रमुख हमारे देश के स्वतंत्रता संग्रामी ने किया था? तो ध्यान रखेंगे उनका नाम है तत्कालीन उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने किया था। वन नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कंप्यूटर में तैयार किए गए प्रोग्राम के समूह को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में तैयार किए गए जो प्रोग्राम होते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है, कमेंट सेक्शन में बताइए आप सभी, ठीक है। जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, सॉफ्टवेयर के नाम से जाना जाता है। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ, प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला कि आउटपुट यूनिट के दो उपकरण प्रयोग किए जाते हैं, वे कौन कौन से हैं? तो ध्यान रखेंगे आउटपुट का मतलब ये हुआ कि कुछ बाहर आप लोग निकल रहा हो, ठीक है, जैसे कि प्रिंटर से कोई कागज़ निकलता है तो वो आउटपुट हो गया, ठीक है, तो ये सब आउटपुट डिवाइस हो गई। मॉनिटर से कुछ दिख रहा तो आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। तो इसी तरह आपको बताना कि आउटपुट यूनिट के दो उपकरण प्रयोग किए जाते हैं, वे कौन से हैं।
तो ध्यान रखेंगे वे हैं ए और दो दोनों, यानी कि मॉनिटर भी है आउटपुट और प्रिंटर दोनों आउटपुट में आते हैं, क्योंकि इन दोनों से कुछ आपको दिखता है फिर निकलता है, इसलिए सही जवाब द होगा, एक और दो दोनों सही हैं। अगला है कि ऐसे प्रोग्राम का समूह जिन्हें यूजर अपनी आवश्यकता अनुसार सामान्य उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उपयोग में लाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? तो ये बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, आपको दो बार क्वेश्चन पढ़ लेना है, ठीक है। समान उद्देश्य के सॉफ्टवेयर, क्योंकि जो छात्र कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है, कंप्यूटर नहीं सीखे, उनको कन, कन, मतलब कि नहीं सीखे तो उनको कन्फ्यूजन होगी इन प्रश्नों में, क्योंकि कंप्यूटर से जुड़े क्वेश्चन आएंगे तो आपको दो तीन से दो तीन बार प्रश्न जरूर पढ़ लेना है, ठीक है। जैसे कि ऐसे प्रोग्राम का समूह जिन्हें यूजर अपनी ज़रूरत के अनुसार, आवश्यकता आवश्यकता के अनुसार सामान्य उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उपयोग में लाते हैं, वो कहलाते हैं क्या, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे वो कहलाते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, जो कि इनबिल्ड होते हैं आपके कंप्यूटर में ही। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कमेंट सेक्शन में मालूम है तो ज़रूर बताएं, ठीक है। चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए। ओ ऐसे प्रोग्राम का समूह जिन्हें यूजर अपने आवश्यकता अनुसार सामान्य उद्देश्य को पूरा करने के लिए उपयोग में लाते हैं, वो कहलाते सामान्य उद्देश्य के सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। सॉरी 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 सामान्य उद्देश्य के सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि ऐसे अनेक प्रोग्राम के समूह, ऐसे अनेक प्रोग्रामों के समूह जो एक निश्चित कार्य करते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि हिंदी के प्रमुख सॉफ्टवेयर कौन कौन से हैं, तो ध्यान से सुन लीजिए। तो हिंदी का जो प्रमुख सॉफ्टवेयर है इन ऑप्शनों में से वो आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, हिंदी स्पेलिंग चेकर। जैसे कि आपको कुछ चेक करना है कि वर्ड गलत है या सही है, आपको उसका मतलब नहीं, मतलब पता नहीं कि कैसे लिखा जाएगा, तो उसको आप लोग हिंदी स्पेलिंग चेकर के माध्यम से चेक कर सकते हैं। तो इसका सही जवाब सा हो जाएगा। अगला कि सॉफ्टवेयर के प्रकार बताइए, तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, यूटिल-, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। तो सिस्टम मुख्यतः अगर देखा जाए तो तीन ही प्रकार के होते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर तीन मतलब दो ही प्रकार के होते हैं, एप्लीकेशन सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, लेकिन कहीं कहीं पर तीनों के बारे में उल्लेख किया गया है, तो उसमें यूटिलिटी भी सॉफ्टवेयर आ जाता है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं, सिस्टम, एप्लीकेशन और यूटिलिटी, ध्यान रखेंगे। अगला कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ क्या है, तो माइक्रोसॉफ्ट जो विंडोज़ है ध्यान रखेंगे वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको ओ एस बोलते हैं, ओ एस। अगला कि डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम बताइए, तो कोई भी वेबसाइट जब भी आप गूगल पे सर्च करते हैं तो उसके पहले डब्ल्यू डब्ल्यू लिख जाता है, ठीक है। तो उसी डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम बताना है। तो पहले डब्ल्यू का हो गया वर्ल्ड, दूसरे का हो गया वाइड, तीसरे का हो गया वेब, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, ये हो गया डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म। सही जवाब आ होगा। अगला कि कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको माना जाता है, तो कंप्यूटर का जो मस्तिष्क है वो सी पी यू को माना जाता है, ठीक है। बहुत ही प्रमुख, प्रमुख प्रश्न है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि माइक्रो जो प्रोसेसर होता है किस पीढ़ी का कंप्यूटर, मतलब माइक्रो प्रोसेसर एक पुर्जा है जो कि ध्यान रखेंगे ये चतुर्थ पीढ़ी में इसको बनाया गया था, इसलिए सही जवाब इसका आ हो जाएगा। अगला है कि सही टिक कर दीजिए पहले। अगला है कि संविधान लागू होने के समय आठवीं अनुसूची में भाषाओं का समावेश कितना, कितने था, ठीक है। तो संविधान लागू होने के समय आठवीं अनुसूची में भाषाओं का जो समावेश था वो था बाईस, ठीक है। द नंबर सही जवाब होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि एम एस वर्ड क्या है, तो ध्यान रखेंगे जो एम एस वर्ड है एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम जिसमें टाइप किया जाता है, लिखा जाता है, ठीक है। कंप्यूटर का जनक आप सभी को मालूम है कि चार्ल्स बेबेज जी हैं। अगला है कि कंप्यूटर में संपूर्ण डाटा कहाँ इकट्ठा होता है, तो ये भी आप सभी को अच्छे से मालूम कि मेमोरी में होता है। सौ नंबर सही जवाब। अगला है भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन था, तो भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर था परम, ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा सौ नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि हिंदी विकिपीडिया का आरंभ कब हुआ था, तो हिंदी विकिपीडिया जो आप गूगल पे कुछ भी सर्च करेंगे तो सबसे पहले आपको विकिपीडिया वेबसाइट आएगी, उसी विकिपीडिया पे आप जो सर्च कर रहे हैं वो लिखा होगा बाकायदा, ठीक है। तो कोई कुछ भी सर्च करें आपको विकिपीडिया में आपका जो प्रश्न होगा उसका उत्तर मिलेगा। तो इसका आरंभ कब हुआ था ये आपको बताना है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा 2003 में इसका आरंभ किया गया था, बा नंबर सही जवाब। अगला कि वेब पेज होस्टिंग क्या है, तो वेब पेज जो होस्टिंग है, ठीक है, ये किसी पेज, किसी वेब पेज को संचित करने के लिए जगह एवं आवंटन है, सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर। अगला है कि सामूहिक ब्लॉग के संपादक को किस नाम से जाना जाता है, तो सामूहिक ब्लॉग के संपादक को ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख, मतलब कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, सही जवाब हो जाएगा द नंबर निर्देशक। अगला है कि फेसबुक पेज पर एक अकाउंट में अधिकतम कितने लोग जुड़ सकते हैं, ये आपको अच्छे तरीके से मालूम होगा, ठीक है, पाँच हज़ार लोग जुड़ सकते हैं, ये लिमिट है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, मतलब कि आप लोग आ, किसी को भेज सकते हैं, ठीक है, रिक्वेस्ट। अगला है कि फेसबुक का हिस्सा कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो फेसबुक का जो हिस्सा है इन ऑप्शनों में से वो है व्हाट्सअप। अगला, हालांकि अब तो इंस्टाग्राम भी हो गया है, व्हाट्सअप हो गया है, फेसबुक, ये सब तीनों एक ही हैं। अगला है कि किसी सूक्त अथवा कथन की व्याख्या को क्या कहते हैं, तो किसी सूक्त या कथन की व्याख्या को ध्यान रखें कहा जाता है क्या, पल्लवन कहा जाता है, सही जवाब इसका हो जाएगा ब नंबर। तो आज की इस वीडियो में हमने आपको इतने क्वेश्चन बताए, करीब करीब ये क्वेश्चन आपके साठ सत्तर क्वेश्चन होंगे, ठीक है। बाकी हम आपको डेढ़ दो सौ क्वेश्चन विथ आंसर सहित अगर आपको चाहिए तो ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पर आपको Telegram व्हाट्सअप का लिंक मिलेगा, दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा। व्हाट्सअप पे ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें हिंदी सेकेंड सेमेस्टर की जो महासंग्राम पीडीएफ है वो सेंड कर दीजिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे, तो आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। बाकी आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।